अलवर शहर में पानी की समस्या को लेकर आज दिन परदशन सामने आ रहे हैं गुरुवार को एन इभी शेतर में एक 68 वर्शे वर्दा पानी की टंकी पर चड़ गई वहां मौझूद इस थानिय लोगों ने बताए कि इस शेतर में पिछले 10-12 दिनों से पानी की विकट समस्या है लेकिन जल्दाए विभाग कोई समधान नहीं कर रहा इस बासे खफा लोगों ने परदशन किया गुरुवार सुबह पानी की समस्या को लेकर एनी बी छेतर में इस थानिय पारशल सहीत अनीक महिला और पुर्शों ने परदशन किया इस दुरान वहां मुझूद एक 68 वर्षिय वर्दा पानी की टंकी पर चड़ गई जिस से हड कम मच गया और सूचना अपन जल्दाय विभाग के सायक अभ्यानता अतुल क कड़ मोके पर पहुँचे और समस्या के जल्द समधान किये जाने का आश्वा संदिया इनकी कोई पुरानी आउसिमोड के टाइम की डली भी पाइपलाइन है इसमें कोई चोकेश प्रतीत हो रही है अभी दस बारा दिन पहले इनकी शिकायवाई था उस दिन इनके पानी आ गया था तो उस चीज को इसके बाद इन्होंने किसी ने कोई लोकल करमचरियों से बात करते रहे करमचरिय अपने इसाब से अंडल करते रहे मेरे जानकरी में पारशद की जानकरी में बात दुबरा नहीं आई जैसे ही मुझे आज पारशद जी ने शुबर बात करी मैंने इनको बताया था कि आज इस काम को मैं करवा दूँगा उसके बाद महिलों में रोश जादा था ये कुछ टंकी पे चड़ गया है अब टंकी पे चड़ना गलत है अपनी बात को मनवाने का इस तरीका गलत है जब हम आपकी बात मानने को तयार है जन प्रतिनी दियाव की बात सुनने को तयार है तो टंकी पे चड़ना कोई हल नही इसी का मेरे को इन से कहना है वाकी काम में आज इनका करवा रहा है। लेकिन फिर वो 10-20 दिन का हालात इसे बस से बत्तर हो गए कि पाने नहीं मिला। ज्यादा पानी का भी बढ़ते हैं उसके बावजूद भी इनको पाने नहीं मिल रहा। रात अज दिन मोटर चल रही है। परसी भी में साथ बटा मेरे दे और गरे मानाक आई। परसो कैम पर भाव के पाथ चोटो मेंना नूचरी जहके लाई पेट पे वाकि चार दिन से में खराब रही। इस टंकी में पानी है क्या। इमें फूप पानी है। और सब किते जारी है। याने हमारी गड़ी को इंस्टाम कर रखे। झाल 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 झाल